Hello students, welcome back my YouTube channel rank 78। बच्चों, आज के वीडियो में लोग सीखेंगे नाइट लैंप का चित्र बनाना, जिसको लैंप शेड भी कहा जाता है। देखिए, सबसे पहले तो हम एक बीचों बीच लगभग 17 सेंटीमीटर लंबी एक रेखा खींचे ले रहे हैं। इसके लगभग मध्य में एक रेखा और खींच रहे हैं, जिसकी लंबाई रखेंगे हम लगभग 14 सेंटीमीटर। ये रेखा इस रेखा के बिल्कुल लंबवत होगी, इसका ध्यान रखते हैं। इस रेखा को हम जितनी लंबी खींचते हैं ध्यान रखते हैं, इस रेखा के दोनों ओर बराबर रखते हैं। इस रेखा की लगभग आधी लंबाई के बराबर, यानी उसको यदि हमने 14 सेंटीमीटर खींचा था तो इसको हम लगभग 7 सेंटीमीटर की ये दे रहे हैं। आप देखिए, इसको ऐसे हमने मिला दिया, इसी प्रकार इसको मिला दिया। ऊपरी हिस्सा देखिए हम कैसे गोल कर रहे हैं, लगभग इतनी ही दूर नीचे जाती हुई रेखा। अब देखिए, इसी के बराबर गोलाई इस रेखा में भी रखते हैं। इन रेखाओं को हम इरेज कर देते हैं और बीच वाली रेखा को भी बनी रहने देते हैं। अब देखिए, इन रेखाओं को अलग-अलग खंडों में विभाजित करते हैं। बीच का खंड सबसे बड़ा होगा, इसके किनारे वाला इससे छोटा और किनारे वाला और भी छोटा होगा। ये बड़ा है, ये उससे छोटा है और ये उससे भी छोटा। ऐसे ही देखिए, ये हिस्सा बड़ा, इससे ये छोटा है और किनारे वाला सबसे छोटा। ऐसे ही ऊपर पहले बीच का हिस्सा हमने बना लिया जो कि बड़ा है, इसके बगल इससे छोटा है, इस किनारे और भी देखिए छोटा है। ऐसे ही इस तरफ देखिए, ये हिस्सा कुछ बड़ा है, ये वाला उससे छोटा है, बीच वाला हिस्सा सबसे बड़ा है। ऐसे ही इसको भी बांटेंगे, बीच वाला हिस्सा देखिए बड़ा हो जाएगा, फिर ये छोटा होगा, किनारे और भी छोटा।
अब देखिए इन रेखाओं को हम इरेज कर देते हैं। इन रेखाओं को गहरा कर लेते हैं। देखिए इससे इसको, इस बिंदु से इस बिंदु को, इससे इसको और इससे इसको स्केल के द्वारा मिला देते हैं। अब इस रेखा के दोनों ओर बराबर चौड़ाई से इसका हैंडल बना रहे हैं, जो नीचे इसके गोलाकार बेस से जुड़ा होता है। इसको बिल्कुल सिंपल ना रखकर थोड़ा सा अलंकारिक कर देते हैं ताकि देखने में अच्छा लगे। अब देखिए नीचे बेस होता है, जिसकी गोलाई इससे थोड़ा कम रखते हैं। कोनों को हम रेज कर देते हैं और बीच वाली रेखा को भी रेज कर दिया। इस रेखा का भी अब कोई काम नहीं है, इसको भी हमने इरेज कर दिया। अब देखिए इस बेस की ऊंचाई बना रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा ऊंचा नहीं होता है। नीचे देखिए थोड़ी सी रबर लगी होती है जो कि बाहर निकलती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ देखिए एक वायर लगा हुआ है जो कि पूरा नहीं दिखाई दे रहा है। इस तरफ एक स्विच लगा देते हैं।
इस प्रकार देखिए बच्चों, नाइट लैंप का चित्र बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसकी शेडिंग शुरू करते हैं। इसी प्रकार प्रत्येक लाइन के पास हल्का हल्का काला कर देते हैं। देखिए, जब दाईं ओर से प्रकाश पड़ रहा तो बाईं ओर काला दिखेगा। इस प्रकार देखिए बच्चों, एक बार हमने थोड़ा हल्की छाया दिखा ली, अब दोबारा गहरी छाया दिखाएँगे। जहाँ जहाँ पर ज़्यादा छाया पड़ रही है वहाँ ज़्यादा काला कर देंगे। देखिए, रेखाओं के पास ज़्यादा काला कर देते हैं, बाहर की ओर कम रखते हैं।
तो इस प्रकार बच्चों नाइट लैंप का चित्र बनकर तैयार हो गया है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें।